अगर दुश्मनी भी तो डूट स्टेंडर की होनी चाहिए ना तो पाकिस्तान के पास है कि जो हम उनको चड़ाएंगे अगर वो इंडिया से आगे होते देन हम चड़ाने की कोशिच करते है पाकिस्तान तो पता नहीं कहां पर है हम तो उसको कहीं पर ले नहीं रहे है ना क्या चाहिए पाकिस्तान में आपको जर्खें गवीन है अग्रिकल्चुर्ड लैंड है हमारे पास आजाद कश्मीर है क्या चाहते हैं आजादी आपने ली पाकिस्तान की जिस हिसे को आज कह रहे हैं कि आजाद कश्मीर आपका हिसा है नहीं लेट मी क्लियर वो पाकिस्तान का लिए वो जो हमारा हिसा वहां पे गिलगित बलोई सान और पाकिसान उक्पेट के वो हमारा हिस्सा था हमारा है हमारा रहेगा एड सेकंड तिंग आपने कहा कि जिन्ना ने आजादिली माइनॉर्टी इस पे ये तश्युद्ध हो रहा था पथर बाजी मुझे बताईए आपक या कम्मुटी वहां पे जो मुस्लिम्स है चलो मैं माइनॉर्टी की बाद चोड़ता हो पाकिसान से ना हमें कोई फरक पढ़ता था ना पढ़ता है ना पढ़ेगा पाकिसान कहीं वजूद में हैं नहीं जी ट्वैंटी से उनको बाहर ना थे कभी हिस्सा ना होंगे ना कभ यहां पे हुई पाकिसान को क्यों नहीं रासा है पाकिसान को क्यों मिर्ची लगी यह मुझे समझ नहीं आ रहा है अगर पाकिस्तान अपने इमान पे होता उसके होकुमरान इमान पे होते आपकी आर्मी यह क्या नाम है उनका आर्मी आपकी इमान पे होती बिलावल ट्रॉल करते है बिलो रानी को तो कश्मीर की तो भी ट्रॉर नहीं आई ना जब कश्मीर ट्रॉल करने पर आएगा मुझे नहीं लगता है कि बिलावल बुटो सुबा अपने बैट से उठ पाएंगे इस सुनीजे महवी जी अप आप कहेंगे चाइना से फर्क नहीं पड़ता $9-15 Billion Dollar किसे दिये road बनाने के लिए पाकिस्तान चाइना ने दिया न तो आप तो बनता है अब तो आपको लगता है कि चाइना आपका उल्टी है तो क्यों बाई कश्मीर की बात कर जिस दिन कश्मीरी लोगों की, या कश्मीरी युवां का दिमाग फिर गया, उस दिन पाकसान में गुसकर, आपको गसीड के हम बाहर निकालेंगे वहां से, और पाकसान ऐकेड कश्मीर, मिटेंग यहां से दो दिनों से चल रही ह इतिहास रचा गया जमू कश्मीर से ठीक है पहली बार कश्मीर में या जमू कश्मीर में इसपैसी सिरी नगर में टॉप 20 कंट्रीज ने कदम रखा और उनके चेहरे जो है खुशी से खिल उठे और उसके साथ महतुपन बाद मैं आपको बता देता हूँ 2019 से पहले आपने भी क्या करने के लिए निकलते थे वो प्रोटेस्ट करने के लिए निकलते थे या पत्थरबाजी करने के लिए निकलते थे लेकिन आज कल की बात करो जब कल डेलिगेशन यहां पे आई जब वो एस तिन अगर इंटरेशल एरफोर्ट से बाहर आई तो लोग जो है सड़कों अ का मुल्क चला रहा है कि कश्मीर तनाजा मुल्क है मुझे यह समुझ नहीं आ रहा है पहले पाकिस्तान को हग किसे दिया इसको बात करने के लिए वो तो जी-20 का ना पार्ट है कहीं ना पार्ट कहीं पे है नहीं अब चलो ठीक अगर जी-20 के पार्ट वो होता तो मैं भी बोल की अब उनकी तरफ से जो है लगातार प्रापगंडा किया गया कि पाक्सान में ऐसा है यहां मत जाएए कश्मीर में ऐसा है यहां मत जाएए स्क्यूर्टी इशू जब वो है मुझे यह बताएए कल के वीडियो आपने भी देखे होंगे वाइरल वीडियो उसे ट्वी टर आती थी चाहे हम अपने देश डेलिगैशन की बात करें यह फिर की बात करें जब भी वो हो आते थे तो कश्मीर का थे किया होता था तब कश्मीर में कार्दि काकस कीवाल हमें कवालबंगे को मिलती थी फ्रो थो T फाइव जी नेटवर्क पे तो यह डिवलॉप्ट कश्मीर गाठी में हुई है ठीक है इससे पहले 2019 से पहले जब भी कोई delegation यहां पे आई यहां तो हमने करिक्षू देखे यहां तो हमने restrictions देखे और उसे देखे जी ट्वाइटी सम्ट मीट जो यहां पे हुई दो दिन फ्यूचर होने जा रही है यांकरी हो भी रहिए चल भी रहिए बहुत सारी मीटिंग्स, मगर गए जी ट्वनटी पे इतना ज्यादा जोर दे को इतना हाइलिट किया मुझे पता है कि पाकिस्तान की वज़से इसको बहुत जादा उठायागे. मुझा जानना चाहती हूं कि क्या जी डूटी को इतना ज़्यदा बूश्ट करने कि और कश्मीर में रखने की सिर्फ वज़ा पाकिस्तान को चड़ाना थी जो कि चड़ागी अवादिस्तान देखे चड़ाने की बात है नहीं हम तो कहां पर हम तो उसको कहीं पर लेजी नहीं है ना आप देख लिए ओल्एया है Совफasteiro सब से वड़ के नूकलियर पावर है पाकिस्टान के वार्न है और क्या चाहिए पाकिस्तान में आप हमारे पास आज़ाते हूं बात कश्मीर है सब्सक्रों कि है जो आपने last बात बोली आजाद कश्मीर, मुझे बताएए ये आजाद कश्मीर नाम किसे ने रखा, ये बताएए कि पाकस्तान occupied कश्मीर है, आपको मैंने last interview में कहा था कि वो पाकस्तान occupied कश्मीर है, ना आजाद कश्मीर, आजाद मेंडिस फ्रीडम, शायद आपके गुवर् से इंसान free होना चाहिए ठीक है मुझे बताइए किस angle से आपको वहां के लोग जो है पाकिस्तान occupied कश्मी के free लग रहे है एक जगा मुझे बताइए एक reason मुझे बताइए कि किस angle से आपको free free लग रहे है freedom of speech वह वहां पे है नहीं पाकिस्तान आर्मि वहां पे मौझूद है पासपर जो उनका लग रहा है वह पाकिस्तान गवर्रमी का है ठीक है पाकिस्तान के अप्रों. जिसको वो आज़ादकशमीर लगता है, किस एंगल से, तीक के मिन् leash पही कई वो है, जो जिनांने दिल वाई थी उनको हिंदुस्तान के पत्थराओं से बचाने के लीए हिंदुस्तान में होने वले ठीक है जो जिस हिस्से को आप आज कह रहे हैं कि आज़ाद कि वो आपका हिस्सा है नहीं लेट मी क्लियर वो पाकिसन का हिस्सा ना था ना है ना कभी होगा आपने उसको ऑकिपाइ किया है ये बात आप बोलिए कि आपने जो आज़ादी लिया है वो आपने इसलामाबाद के लिए है, वो आपने मुल्तान के लिए है, वो आपने फैसला आबाद के लिए, वो जो हमारा हिसा वहाँ पे गिलगित, बलोईसान और पाक्सान उक्पेट के वो हमारा हिसा था, हमारा है, हमारा रहेगा. And second thing, आपने कहा कि जिन्ना ने आजादिली माइनॉर्टीस पे ये तश्युद्ध हो रहा था, पथर बाजी हो रहा था, मुझे बताईए, आपकी माइनॉर्टीस किसे एंगल से वहाँ पे सेफ हैं? आप तो अपने मुस्लिम बायू को भी नहीं बख़च रहे हो, जो शिया कम से कुछ महीने पहले बारा टीचर्स का बेरहमी से कतल किस ने किया? स्कूली बच पेशावर में स्कूल में बलास्स किस ने करवाए? पाकिस्तान के ये तो आप मेंशन कर रहे हैं ये पाकिस्तान की की भी नहीं है, ये तो हिंदुस्तान ने किया क्योंकि हिंदुस्तान तो स पे पिशावर में बंबलाज स्कूल में हुआ जो आतंकी मारे गए उनके पास उनसे कुन से आईडी रिकावर की गई हिंदुस्तान की जवाब दीजे ना जैप अब हिंदुस्तान की बात कर ले तो यहां पर जो भी आतंकी मारे गए उनके पास आपकी कररंशी निकली आपकी कैरंट्री का आइकार निकला आपकी Поэтому करंट्री के सिम कार्स निकले अब हम प्राइडंद कर रहे यह आप लोग प्रपगंडा करें यह देख लीजिए यह आपको कहां पर इंडिया का नोट मिल जाएगा जो जो वहां पर आपके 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 आंड से मातंगी मारे गए सुक्चाही पिशावर स्कूल की बात करें या उस टेम जो खुद दिमिवारी जो है वो ली है टीटी देशतगर्दी के औरिजन ठीक है वो तो इंडिया की नहीं नहीं है यहां पर जेश मुहमद के मिलिटर मारे गए यहां पर लशकरी ताबे के आदने के मारे गए यहां पर हिजबल मुझाइदीन के मिलिटर मारे गए वो कहां के थे वो तो पाकिस्तान के थे ना पाकिस्ता भी गोलिया चली, वो किसे चलाई, मुझे आप एक इंडियान ओरिजिन वहाँ पर दिखा दिखा दिए, पाकिस्तान, कोई भी बंदा कहीं पर आतंगवादी निकला है, किसी के पास असला बरामद हो जाए, कहीं बॉम ब्लाश हो जाए, जैशित गर्दी में पकड़ा जाए, पाकिस्तानी का, और कहीं अगर कोई किसी मुल्का प्राइम मिनिश्टर बन जाए, किसी अच्छे होदे पर फाइस हो जाए, कहीं का CEO लग जाए, तो उस पर टैग लग जाता है, हिंदुस्तान का, क्या वाकि यह से हैं, यह सिर्फ बाते हैं, चली ठीक है, मुझे बताईए किसी को पकरते हैं, तो बस पाकिसान का नाम लो, वो पकरते, आब मुझे बताईए, कि यहां पर उसके बस औरी जेनए, पुरी डिटिएल्स है, यहां पर जो आतकि मारेगे, आप मुझे बताईए, ठीक है, पाकिस्ताने आजदि ली, पाकिसान अलक मुलु था, अब मुझ कभाली आपके साथ से नहीं हाएं किया मुसल्मानों के साथ नहीं किया यहाँ की इजट यह नहीं नहीं लूटी वह कुण थें वह बंगलादी। पाकिस्तान का नारा क्यों लगाता थे पर आज इसका इमान बढ़ लेगा वो मुसल्मन है नहीं पाकिस्तान करने वाले अगर आपके कहने पर आपके मताबि जो आप मुझे कह रही हो जब पाकिस्तान पाकिस्तान यहां पर हो रहा था मुझे आज क्यों ने पाकिस्तान पाकिस्तान हो रहा है यह कौमन संस है अगर मैं हिंदुस्तान कर रहा हूं मैं आज भी हिंदुस्तान करूंगा कल भी हिंदुस्तान करूंगा मनने क यहां पे थे, उनके वेल विशर्स यहां पे थे, उनको वहां से फंड आता था, कि कश्मीर में कैसे अमन जो है, बिगाड़ा जाए, कश्मीर में जो डवलाप मेंट है, उसको कैसे रोका जाए, उसके लिए वो पैसा इस्तिमाल होजा, दो हजार उन्नीस, चार ओगस्ट, दो पे यहां की सेक्योरिटी फोर्स के साथ से सेंट्रल गोर्मेंट ने शिकंजा कासा, आज हर एक अलगावादी नेता जेलों में बंद है, आज मुझे बताए, आज यहां के लोग क्यों ने निकल रहे, चलो ठीक है, अगर अगर यहां कश्मीर की अवाम आप लोगों के साथ यह एस पर यह आप कह रही हो, ठीक है, अलगावादी नेता आपके चार यह पांच, आपके समर्तन थे, सही दिशाय गिलाइन था, यासे मनी था, शेबिर शाय था, वो तो जेलों में बंद है, बाकी अवाम कहां गई, क्या वो भी जेलों में बंद है, वो क्यों ने असर्क कि चैने, आज आज इंडिया ने हर, पाकिस्तान के स्पेशली खिलाफ जाके चाइना भी नहीं आया, पाकिस्तान भी नहीं आया, जिस पे हिंदुस्तान ने अपनी जुDas थुवाहां घृता, पाकिस्तान और चाइन wedघॉ इन्वाल वोा ही हो नहीं हूजो भी इसका आंसर आपको कर लेता हूँ, पहली बात ये है, पाकिसान से ना हमें कोई फरक पड़ता था, ना पड़ता है, ना पड़ेगा, पाकिसान कहीं वजूद में है ही नहीं, जी ट्वैंटी से उनको बाहर न थे कभी हिसा न होंगे, न कभी रहेंगे, छोड़े पाकिसान को ये बात गलत है, ऐसा नहीं हो सकता कि इंडिया को पाकिसान से फरक न पड़े, जितना फरक पाकिसान को इंडिया से पड़ता है, इतना ही इंडिया को भी पाकिसान से फरक पड़ता है, और इंडिया को नहीं पाकिसान से फरक पड़ता है, पड़ता है, इंडिया को भी एदम आगे होगा ठीक है मुझे अगर महाईजी से फरक पड़ा है को माईजी महाईजी का स्टेटस जो है वो मुझे उपर है मैं महाईजी से तब जलिस हो जाऊँगा जब में पास 5G यहां पर जितनी भी development है वो पाक इंडिया में हुई, tourism औरूज पर है, religious tourism वो भी start हुआ, L.O.C. tourism वो भी start हुआ, film tourism वो भी start हुआ, especially मैं आपको एक figure एक ग्रैफिक बता देता हूँ, 2021-2023, that's two years, am I right? 300 से जाइद web series कश्मीर में बनी, 300 से जाइद web series कश्मीर में बनी, जिसमें बॉलिवूड के king khan, sharuk khan भी शामिल हुए कश्मीर में, उन्होंने अपनी film shoot की, famous singer अदितिया नारायन यहां पर आये, female singer बॉलिवूड के रीचा शर्मा, वो कश्मीर आये, सारेगमा पाव winner सलमान खान वो यहां पर आये, और बताईए, एया रहमान जी यहां पर आये, कितने नाम गिनवाओं? जायद मेरे खाल से आप दो दिन पीछे हो, टीविटर चक कर लिजे, आपका पेसर महमद आमिर, उसका टीविटर चक कर लिजे, उसने क्या लिखा? टीविटर चक किया? विराट कोली की जम के तारीफे, आपका पेसर महमद आमिर कर रहा है, जम कर तारीफे कर रहा है, विराट कोली की. अघे इस डिएंड़ के दोग American? मुझे मुझे बता हैं वे इपता है कि इन जुक्त भूल-वारादम कुल्य मरिवादम भूल्स ब्राडचिय दोनुनुं इतने जायन में प्लेर होते हैं कितना प्यार है, I am not talking about this, I am just talking, I am just talking, let me answer, let me answer, let me answer, let me answer, Pakistan versus India is there, मतलब, मैं ये सिप confirm करना चाहरी हूँ, आप से कि हमारे ही दिमागों में नहीं है, वो आप लोग के दिमागों में भी है, जो आप डिनाए करें हैं, जो आप दिने कोई बात नहीं, कि देखें, इंडिया पाक है, हमें अच्छा लगता है, कि कैसे दुश्मन, कैसे दुश्मन के, जैसे दुश्मन मुलक जो है, उनको कैसे पचाड़ा जाए, उसे माज़ा है, तीक है, वो चीज है, सुनो मेरे, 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 मेर प्रफे के में पॉलिटीकस पाकस्तान खेल नहीं नहीं मुझे यह समूझ नहीं आ रहा है कि खर पाकस्तान हर किसी चीज़ से पालिटिकस क्यूं कर रहा है पाकसा को क्यों clapping क्यों मिर्ची यह मुझे समूझ से नहीं हा रहा है अगर पाकिस्तान के tuo के नाम है उनका आर्मी आपकी ईमान पे होती बिलावली्टू कस्मिर क्या इंडिया क्या करने staan करने कंठी क्ष्मीर का क्श्मी है को पुछता भी नहीं है कर दो करते बिलो रणी को तो की तरॉल करते फेडिया से उठपाएंगे ए सुन लीजे महवी जी मैं आपको एक चोटी सी एक्जामपल दूँगा इंडिया ने क्रिस्टल क्लियर अंसर आपको किया है 2014 में कि जब तक पाकिस्तान में टेररिज्म खतम नहीं होगा तब तक पाकिसान से क्या साथ कोई बात चीत नहीं होगी आप हो फौर टीम हम मानते हैं कि पाकिसान जो है क्श्मीर का मुझे महवी जी अब एक चीज़ बताइए कि उन्हों ने पाकिस्तान की गोवर्मेंट ने आपकी पाकिसान की आर्मी ने आपकी पाकिस्तान टेररिस्ट आईस और्गनाज़ेशन ने क्या किया एक चीज़ मुझे टिर करवाया गया पूरे कश्मीर के लिए का तमाम G20 के मैंबर को उसका कितना इMPैक कर में ऋपकोमिंग के आर्म और कश्मीर यूदeled लएग देखें ये पहले फाकिस के बात है फूरी देश के व के उसके साथ नी के कश्मीर में की कश्मीर के लोगों को तो है, ऐस्सी मिट एक साल विजिट किया कश्मीर में पिछले साल अगर कश्मीर में अगर देखे होटल होटल जो फुली पैकर थे कहीं पर वेकंसी नहीं थी चार-चार मत पहले एडवांस बुकिंग होई थी लेकिन इस बार जो ग्रैफ है वो हमें खाली नैशनल टूरिस जो हमें अपने देश की टूरिसिस है जो देश का एंगे राजुबर रहते वो टू करोर के पार चला जाएगा अब जब फॉर इंविस्टर्स यहां पे आएंगे उसे देख लिजी आप मेहवीजी कि फॉर इंविस्टर्स जब यहां पे आएंगे अपने पॉइंट आफ व्यूस हमारे सा शियर लेंड में रहता हूँ क्योंकि यहां पे ऐसे रोड़ बनाए गए हैं ऐसी मैक्निमाइजेशन रोड़ की किया है ऐसे लाइट लाइटिंग फैसलिटी बनाए गई है आपको मैं याद दिला दू महवीजी यहां पे जो शॉप एक पोलो भी मार्कर था आज से पच्छा बज़ दो बज़े रात तक खुला रहता था लेकिन उसके बाद जब पाकिस्तान ने अपनी आतंग की जड़े यहां पर मजबूत की अलगावाद की जड़े यहां पर मजबूत की तो वो मार्कर जो महवीजी है पाँच च्छे बज़े बंद होता था आप देख लिए अं मार्केट है ठीक है लाइट चैकल के लिए एंड आज वो मार्केट आपका दस बज़े भी खुला रहता है गियरा बज़े तक लोग वहा pa बेटे होते है बारा बज़े तक लोग वहाँ पे सेल्फी उठाते रहते हैं आप यूट्यूब चक कर लिजिये आप च्विटर चक ही है मुझे भी रिपोर्ट आगे करना होता है लेकिन जितनी बात मेरी युवां के साथ यूथ के साथ हुई है उनकी सोँच है कितनी बदल चुकी है आज युवा मान रहा है कि नहीं अब हम पथर बाजी से कुछ नहीं मिला पाकिसान ने हमें कुछ नहीं दिया वो तक 6 बजे के बाद गर्ण से बाहर नहीं निकलता था आपने कभी सुना है रैप सॉंग जो रैप सॉंग गाते आज वो भी पोड़ो वी मार्केट में मैंने खुद वो शूट किया है मैं खुद मैंने खुद उस पर रिपूर्ट किया है कि आज वो 8 बजे 9 बजे के करीब वहां पे बैठे थे, रैप सौंग गा रहे थे, छोड़े चोड़े बच्चे निकल रहे थे, वो निकल रही है, वो आज बैठ रहे हैं, आप देख लिए कि कितनी फरक आई तब जब आतंक और अलगावाद पे शिकंजा कसा गया, ये फरक है आज इंडिया, यहाना हमारे कश शिमीर में, उसके साथ आप देख लिए, कल भी कल के वीडियोज आप देख लिए, जो डेलिगेशन्स यहां पे आई, उनके चेहरे जो है, खुशी से कैल कैसे खिल उठे, शिकारा राइडी भी कल हुआ, आज ओपली वो गूम रहे है, मार्केट जा रहे है, पॉलो भी मार है, न कहीं निजान है, न उससे मुकाबला, या उसको जलिस करने के लिए, किसके पास इतना टाइम है, अगर आप नमबर टू पे होते हैं, पाकिस्तान को तो आप नहीं किलते किसी खाते में, न एकॉनमी है, न पॉलिटिकल सिच्वेशन स्टेबल, स्टेबल है, आप लों ने, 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 इसका आंसर मैं आपको बता देता हूना,